चलिए, a relation R is defined two three four five two इतना, मतलब ये इसका डोमेन है, ये इसका को डोमेन है, ठीक है। और रिलेशन कैसे डिफाइन है, एक्स टू वाई में कैसे रिलेशन है, X is relatively prime to Y, यानी कि ये ऐसे ऑर्डर पेयर लेने होंगे जिनका एच सी एफ क्या हो, वन हो जाए, ठीक है। तो आर का वैल्यू क्या होगा, पहले आर का वैल्यू बताते हैं हम लोग। तो आर का वैल्यू हम लोग देख रहे हैं टू थ्री टू सिक्स नहीं लेंगे, टू सेवन ले सकते हैं, थ्री सेवन थ्री टेन ऐसे ले सकते हैं ना जी, रिलेटिवली प्राइम कह रहा है तो। Four three four seven five three five six five seven, ये सारे उसमें पेयर आएँगे। तो इसमें देख रहे हैं, अगर इसके डोमेन की बात करेंगे, हमें डोमेन निकालना है आर का, तो डोमेन की बात करेंगे तो फर्स्ट कंपोनेंट का जो सेट होगा यानी कि टू थ्री फोर फाइव ये सारे आ जाएँगे, यानी कि डी नंबर हो जाएगा। समझ गए? पता है ना, डोमेन वाले एलिमेंट इसमें से मिलते हैं और रेंज वाले इसमें से मिलते हैं। Question number twelve.